जय हिंद। चलो, लास्ट क्लास में prastavna पढ़ी थी, prastavna से रिलेटेड कोई भी डाउट नहीं है। आज samvidhan के आर्टिकल शुरू करने से पहले जो भारतीय samvidhan की विशेषताएं हैं, है ना, जो उसमें अलग है या जो उसको अलग बनाता है, उस बारे में हमें चर्चा करनी है। इसके अलावा कि भारतीय samvidhan के ऐसे कौन से तत्व हैं या भारतीय samvidhan के निर्माण में ऐसी कौन सी चीजें हुई जिसकी आगे चलकर आलोचना की गई, जिसकी या फिर आज भी आलोचना की जाती है। तो इन पॉइंट्स में हमें आज चर्चा करना है। अब होता क्या है कि जब मेंस का एग्जाम होता है तो डायरेक्टली आपसे ये क्वेश्चन किया जाता है कि भारतीय samvidhan की आप क्या बताइए, विशेषताएं बताइए या कुछ उसकी आलोचनाओं पर चर्चा कीजिए। तो इस चीज का आंसर लिखने के लिए वो विशेषता पता होनी चाहिए और वो विशेषता क्यों है एक विशेषता, ये हमें पता होना चाहिए samvidhan के बारे में। तो इसी चीज पर हम आ, आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले भारतीय samvidhan की विशेषता तो बहुत सारी है, आपको पता है, है ना। विशेषता है तब तो आज हमारा samvidhan सफल है। अगर विशेष नहीं होता तो कुछ ना कुछ कमियां होती और आज हमारा samvidhan विफल हो गया होता। पर samvidhan सफल हुआ है तो यानी विशेषताओं का तो इस पे भरमार होगी। अब सारी विशेषताएं तो देखी नहीं जा सकती, पर कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट फैक्ट्स और पॉइंट्स हैं जिन पर हम चर्चा अवश्य कर सकते हैं, जिस पर आप फ्रेंडली हैं, आप हर एक शब्द से फ्रेंडली हैं, बट उस पर हमें थोड़ी आज चर्चा करनी पड़ेगी ताकि आप उससे बेहतर ढंग से समझ सकें। देखो, भारत के samvidhan में टोटल आर्टिकल्स कितने हैं? 395। अनुसूचियां कितनी है? 12 है। और टोटल उसमें भाग कितने हैं? 22 भाग हैं। अच्छा, वर्तमान में तो ये है, बट जब samvidhan मूल बना हुआ था, ठीक है, जब वो 26 जनवरी 1950 में लागू हुआ था, तब उसमें अनुच्छेद कितने थे? 395 ही थे। उसमें अनुसूचियां कितनी थी? 8 थी। और भाग कितने थे? 22 थे। निर्माण के समय हमारे मूल samvidhan में 395 अनुच्छेद, 22 भाग और 8 अनुसूचियां थी। भारत के samvidhan की संरचना संघीय है, हम जानते हैं। भारत का samvidhan इसकी prastavna के साथ शुरू होता है। samvidhan की prastavna में आदर्श, उद्देश्य, बुनियादी सिद्धांत शामिल है, ठीक है, ये भी हमें पता है। हमारे samvidhan ने देश की आवश्यकता के अनुसार विश्व के अधिकांश प्रमुख संविधानों की सर्वोच्च विशेषताओं को ग्रहण तो किया है, पर अपने देश की प्रकृति के अनुसार उसमें क्या किए हैं? परिवर्तन किए हैं। तो सबसे पहले हम विशेषता में देखेंगे कि ऐसी कौन सी चीज है जो हमारे भारतीय samvidhan को दूसरे samvidhan से अलग भी बनाता है और बेहतर भी बनाता है, और ऐसे कौन से वो फैक्ट्स हैं जो हमारे नागरिकों को दिए गए हैं जिसकी वजह से हमारे नागरिक के मूल अधिकार थोड़े मजबूत होते हैं। तो सबसे पहला पॉइंट इसमें आता है आपका सबसे लंबा samvidhan। अब देखो, इस चीज को आप तारीफ के तौर पर भी ले सकते हो और आलोचना के तौर पर भी ले सकते हो। तो अभी जब हम विशेषताओं की बात कर रहे हैं तो हम इसको किस तौर पर लेंगे? ठीक है। अब देखो, samvidhan जो होता है, कोई भी samvidhan जो होता है वो मूलतः कितने दो प्रकार का होता है।
कौन से होते हैं वो दो प्रकार? एक होता है लिखित संविधान जो लिखित रूप में है। अब भारतीय संविधान किस प्रकार का संविधान है? लिखित। और एक होता है अलिखित संविधान। ठीक है, अब मैं एग्जांपल लूं तो लिखित में आप रख सकते हो किसको? भारत को, यूएसए को, और अलिखित में आप किससे रख सकते हो? ब्रिटेन को। तो ये तो ठीक है। अच्छा, तो खास बात क्या है कि ये जो लिखित संविधान है आपका भारत का, ये विश्व का क्या है? सबसे विशाल, विश्व का सबसे विशाल संविधान है। अच्छा, इसको विशाल कौन बनाता है? इसको विशाल बनाते हैं इसके आर्टिकल, जिनकी संख्या कितनी है? तीन सौ पंचानवे इसमें आर्टिकल है। अच्छा, आपको पता है अमेरिका के संविधान में कितने आर्टिकल्स हैं? केवल सात। अब आप खुद बताओ, सात और तीन सौ पंचानवे बहुत बड़ा अंतर है। इसमें आपके भाग कितने हैं? बाईस भाग है वर्तमान में, और अनुसूचियां बारह अनुसूचियां हैं, जो किसी भी संविधान से कहीं ज्यादा है। तो इस वजह से ये बनता है विश्व का सबसे विशालकाय, सबसे बड़ा संविधान, सबसे ज्यादा पन्नों वाला संविधान। ठीक है, अब ये बड़ा क्यों बना? इसके बड़े बनने के पीछे वजह है कि हमने हर एक देश पे जाकर क्या किया, उसके संविधान का अध्ययन किया और उसके जो जो अच्छे की पॉइंट्स थे हमने उसको अपने संविधान में शामिल किया। ठीक है, भारत का संविधान विश्व का सबसे लंबा लिखित संविधान है, तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद। वर्तमान में इसमें एक prastavna, तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद, बाईस भाग और बारह अनुसूचियां शामिल हैं। अब कुछ स्टेटमेंट्स हैं जो डायरेक्ट mppscprelims में पूछे जाते हैं, तो स्टेटमेंट्स पर थोड़ा सा आप गौर करना कि एच वी कामत ने इसकी विशालता के संबंध में कहा है कि हमें इस बात का गर्व है कि हमारा संविधान विश्व का सबसे विशालकाय संविधान है। किसने बोला? एच वी कामत। कामत से आप एक शब्द याद रखो, काम। ठीक है, सबसे अधिक काम किया गया है संविधान में, इसलिए हमारा संविधान सबसे विशालकाय है। और इसकी विशालकाय संविधान की तारीफ किसने की है? कामत। कामत, क्लियर है? डॉक्टर जेनिंग्स ने के अनुसार भारतीय संविधान विश्व का सर्वाधिक व्यापक संविधान है। तो ये है हमारे एक संविधान की विशेषता। अगली विशेषता की तरफ आगे बढ़े। दूसरी विशेषता है भारतीय संविधान की लचीला और कठोर संविधान। अच्छा, ये लचीला और कठोर क्या होता है? तो देखो कि हमारा जो संविधान है जिसमें आर्टिकल नंबर 368 में एक बिंदु है, कौन सा बताइए? संविधान संशोधन, बिल्कुल सही। कहां से ग्रहण किया हमने? साउथ अफ्रीका से ग्रहण किया है। अब ये जो संविधान संशोधन है, अब ध्यान रखना, ये दो प्रकार से होता है। एक होता है साधारण बहुमत से और एक होता है विशेष बहुमत से।
और इसके अलावा यदि कुछ परिवर्तन है जो हमें करने हैं, उसमें हमें किसी भी प्रकार के संशोधन की आवश्यकता नहीं होती है। सरकार को, मैंने आपको एक चीज बताया था कि सरकार को किसी स्टेट का नाम बदलना है यदि, तो क्या संशोधन करना पड़ेगा? करना पड़ेगा। हमें Madhya Pradesh का नाम बदलना है, क्या संशोधन करना पड़ेगा? नहीं करना पड़ेगा, यानी सरल कार्य है। अब मैंने आपको बोला कि आपने बोला कि संविधान हमारा सरल भी है, यानी लचीला भी है, और कैसा है? कठोर भी है। इसका मतलब यह है कि भारतीय संविधान में कुछ ऐसे बिंदु और कानून हैं जिन्हें बनाने में या उनमें परिवर्तन करने में हमें बहुत ज्यादा बहुमत की आवश्यकता नहीं होती। हम स्वयं से भी क्या कर सकते हैं, सरकार स्वयं से भी चाहे तो उसमें परिवर्तन कम कर सकती है। तो ये बिंदु जो हो गए आपके लचीले हो गए, यानी आराम से किसी भी बिंदु में परिवर्तन किया जा सकता है। अब बात करते हैं कठोर की। तो जब राज्य और केंद्र संबंध की बात आती है, राज्य केंद्र संबंध, और इससे संबंधित कोई बड़े कानून हमें बनाने होते हैं, तो उस संबंध में हमें आधे से अधिक राज्यों की सहमति भी लगती है और दो तिहाई सदस्यों की सहमति बहुमत भी लगता है, जो कि एक कठिन प्रक्रिया हो गई, क्योंकि जब तक ये सभी नहीं मानेंगे तब तक उस कानून को पारित नहीं किया जा सकता। इसीलिए बोला गया है कि जो भारतीय संविधान है, ना ही वो ज्यादा लचीला है, ना ही वो ज्यादा कठोर है, वो दोनों ही प्रकृति का है। कुछ कानून ऐसे हैं जिसे आसानी से बदला जा सकता है और कुछ कानून ऐसे हैं जिसे बदलने के लिए कुछ अधिक मेहनत हमको देखने को मिलती है। जब हम संविधान संशोधन प्रक्रिया में पहुंचेंगे तब मैं आपको बताऊंगा कि ये साधारण बहुमत, ये विशेष बहुमत क्या होते हैं, तब ये चीज आपको बेहतर समझ में आएगी। देखो, भारत का संविधान लचीलेपन और कठोरपन का अच्छा सम्मिश्रण है। कभी भी पूछा जाए भारतीय संविधान कठोर है? नहीं। भारत का संविधान लचीला है? नहीं। क्या भारत का संविधान कठोर और लचीला दोनों है? तो हाँ। ये ना तो अमेरिका के संविधान की तरह कठोर है, अमेरिका में आपको विशेष बहुमत चाहिए होता है कोई भी परिवर्तन करने के लिए, और ना ही इंग्लैंड के संविधान की तरह सरल। संविधान की अनेक धाराओं में परिवर्तन करने की सरल प्रक्रिया उसे लचीला बना देती है। कुछ अनुच्छेदों में संसद साधारण बहुमत से ही संशोधन कर सकती है, लेकिन अन्य अनुच्छेदों में संशोधन के लिए सदन में उसकी समस्त सदस्य संख्या के बहुमत तथा सदन में उपस्थित और मतदान करने वाले सदस्यों के दो तिहाई, जहां दो तिहाई बहुमत लगा यानी वो बन जाता है आपका विशेष बहुमत, और विशेष बहुमत कभी भी आसान नहीं होता। आप खुद सोचिए, तीन में से दो लोगों को मनाना आसान होगा क्या? ज्यादा बेहतर क्या है कि सौ में से आधे लोगों को मनाओ या सौ में से दो तिहाई को मनाओ? ज्यादा ज्यादा आसान आधे लोगों को मनाना होगा। संविधान के उन भागों में जिनका संबंध संघ और राज्य के अधिकार क्षेत्र से है के लिए संविधान व्यवस्था है कि संशोधन उस समय तक नहीं होगा जब तक कि आधे राज्य इस पर अपनी स्वीकृति नहीं दे देते। अब आधे राज्यों से स्वीकृति लेना आसान होगा क्या? तो इसलिए हमारा संविधान लचीला तो है, पर लचीले के साथ साथ क्या है, कठोर भी है। अब अगली विशेषता आती है जो आप बहुत अच्छे से जानते हैं, संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न। अब जल्दी से मुझे ये बताओ, कि जो संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न की हम बात कर रहे हैं, ये संप्रभुता से संबंधित है ना? तो संप्रभुता कितने प्रकार की होती है? दो प्रकार। बहुत बढ़िया। पहली आंतरिक और दूसरी बाहरी या बाहर। अच्छा, आंतरिक मतलब हम अपने आंतरिक डिसीजंस लेने में या अंदर कोई कानून बनाने के लिए एकदम क्या है, स्वतंत्र हैं अपने राज्य में। राज्य मतलब होता है भारत की मैं बात कर रहा हूं, और बाहरी क्षेत्र मतलब कि मैं किसी भी विदेश, विदेशी देश के साथ संधि करने के लिए, सौदे करने के लिए, या फिर किसी भी अंतर्राष्ट्रीय संगठन में शामिल होने के लिए या उससे बाहर निकलने के लिए पूर्णतः क्या हूं, स्वतंत्र हूं। तो इसका मतलब भारतीय संविधान भारत को एक संप्रभुता देता है। क्लियर है? चलिए और विशेषताएं देख लेते हैं। ये हो गई संप्रभुता। इसके बाद बात करते हैं एकात्मकता की ओर झुकाव के साथ संघीय व्यवस्था। देखो अक्सर क्या होता है, कुछ देशों का मैं आपको बताता हूं कि जहां राज्य मिलकर एक संघ का निर्माण करते हैं ना, वहां प्रॉब्लम ये आती है कि कुछ देशों में राज्य अपने स्पेशल राइट्स रखते हैं, यानी वो एक तरीके से एक साइन कर कर केवल एक संबंध बनाकर उस फेडरल के साथ जुड़े हुए हैं जब तक उनका मन है। जब उनका मन नहीं होगा वो उस फेडरल से या उस यूनियन से वो अलग हो सकते हैं। जबकि भारत में ऐसा सिस्टम है क्या? क्या भारत में कोई राज्य चाहे तो क्या वो भारत से स्वयं को अलग कर सकता है? तो हमारा जो झुकाव है वो एकात्मक है, और वो हमारा एकात्मक झुकाव किसकी ओर है? केंद्र की ओर है। ठीक है, हम केंद्र की ओर झुके भी हुए हैं और एक संघीय व्यवस्था का निर्माण भी कर रहे हैं। अब वो एकात्मक गुण कौन-कौन से हैं, है ना? ऐसे कौन से गुण हैं जो भारत को एकात्मक बनाते हैं, यानी वो शक्ति सीधे जाकर एकात्मक तौर पर आपकी क्या होती है, जुड़ जाती है। भारत का संविधान संघीय सरकार की स्थापना करता है, करता है। क्या हम एक संघ बनाते हैं और उस संघ का नाम क्या है? भारत, जिसमें केंद्र को अधिक शक्तिशाली बनाया गया है। हमने पढ़ा था सशक्त केंद्र के साथ, पढ़ा है। इसमें संघ के सभी आम लक्षण विद्यमान हैं, जैसे दो सरकार, ठीक है, एक केंद्र में और एक राज्य में, शक्तियों का विभाजन केंद्र और राज्य के मध्य, लिखित संविधान, संविधान की सर्वोच्चता। क्या हमारे यहाँ राज्य और हमारे देश का संविधान अलग-अलग है? नहीं है। और स्वतंत्र न्यायपालिका। अब एकात्मक गुण देखते हैं। यद्यपि भारत संविधान में बड़ी संख्या में एकात्मकता के लक्षण भी विद्यमान है। एकात्मक गुण अब आप देखिए, एक सशक्त केंद्र है, एक सशक्त केंद्र है जिसकी ओर सारे राज्यों का क्या है, झुकाव है। एक ही संविधान है, ये हमें एकात्मक बनाता है, यानी हमारा झुकाव केवल एक संविधान की ओर होगा और हम फॉलो भी किसको करेंगे, केवल एक संविधान को। एकल नागरिकता है, ये भी एकात्मकता का गुण है। क्या हमारे देश में राज्यों की नागरिकता अलग है? हमारे यहाँ केवल एक नागरिकता दी जाती है, वो होती है भारत की नागरिकता। एकीकृत न्यायपालिका, हमारे यहाँ सारी न्यायपालिकाओं का जो एकीकृत स्रोत है वो अंतिम रूप से जाकर कौन बनता है? सुप्रीम कोर्ट बनता है। और पूरे देश में कितने सुप्रीम कोर्ट हैं? केवल एक। कहां पर है आपका? दिल्ली में। और आपातकालीन प्रावधान, जब आपातकालीन प्रावधान होते हैं तो सारी की सारी शक्तियां किसके पास चली जाती हैं? केंद्र में। जो कौन लगाते हैं? राष्ट्रपति। बहुत बढ़िया।
अब इस चीज को आप तारीफ के तौर पर भी ले सकते हो, आलोचना के तौर पर भी ले सकते हो। फिलहाल हम बात किसकी कर रहे हैं? विशेषताओं की, तो हम इसको तारीफ के तौर पर लेंगे। विभिन्न स्रोतों से ग्रहित या विहित। भारत के संविधान में अधिकतर उपबंध विश्व के कई देशों के, लगभग कितने देश? 60 देशों से लिया गया है और भारत शासन अधिनियम 1935 से लिया गया है। याद करो लगभग 250 आर्टिकल्स कहां से सीधे अडॉप्ट कर लिया हमने? भारत शासन अधिनियम। ये जो भारत शासन अधिनियम 1935 है, ये ब्रिटिशर्स द्वारा दिया गया भी सबसे बड़ा एक्ट था। याद है सबसे बड़ा एक्ट कौन सा था? 1935। संविधान का अधिकांश ढांचागत हिस्सा भारत शासन अधिनियम 1935 से लिया गया है। तो ये भी एक विशेषता है कि हमने भारतीय संविधान को विश्व से और 1935 एक्ट से जोड़कर बनाया है। ठीक है। स्वतंत्र न्यायपालिका बहुत अच्छी बात है। हमारा भारतीय संविधान न्यायपालिका को एक स्वतंत्र रूप देता है। चलो सबसे पहले ये बताओ, ये स्वतंत्र न्यायपालिका ली कहां से गई है? याद है? अमेरिका से, यूएसए से लिया गया है इसको। अब स्वतंत्र न्यायपालिका का मतलब है कि एक कार्यपालिका होती है देश में, है ना, जो केंद्र सरकार होती है वो हमारे देश में कार्यपालिका के रूप में काम करती है। कार्यपालिका समझते हो? कार्यपालिका मतलब केंद्र में बैठी वो सरकार जो देश में कार्य कर रही है, विधि का निर्माण कर रही है। तो ये जो कार्यपालिका है ये किसी भी प्रकार से हमारे न्यायालय पर कोई दबाव बना सकती है या न्यायालय पर इस प्रकार का दबाव बना दे कि वो डिसीजन जो देने वाले हैं वो केंद्र सरकार के पक्ष में हो, ऐसा हो सकता है? नहीं। क्यों? क्योंकि हमारा संविधान हमारी न्यायपालिका को इन सबसे दूर रखता है और एक स्वतंत्र स्वरूप प्रदान करता है। ये भी हमारे संविधान की एक विशेषता है। भारतीय संविधान एक ऐसी न्यायपालिका का स्थापना करता है जो कार्यपालिका से एकदम क्या है, स्वतंत्र है। सर्वोच्च न्यायालय नागरिकों के मौलिक अधिकारों की रक्षा की गारंटी देता है। आपके मौलिक अधिकारों का हनन होगा तो उसका रक्षक कौन है? आपका सर्वोच्च न्यायालय। इसलिए संविधान में इसकी स्वतंत्रता के लिए कई प्रावधान किए गए हैं, जैसे न्यायाधीशों के कार्यकाल की सुरक्षा, न्यायाधीशों के लिए निर्धारित सेवा शर्तें। अच्छा, ये क्यों किया गया पता है आपको? न्यायालय के कार्यकाल की सुरक्षा, मान लीजिए कि अगर न्यायाधीश जो हमारे हैं उनका कोई कार्यकाल डिसाइड नहीं होता तो केंद्र सरकार जब चाहती उनको उनके पद से हटाने का कार्य कर सकती थी किसी भी रीजन के साथ, है ना। पर जब कार्यकाल सुरक्षित है, जब आपको पता है कि यार 3 वर्ष, 4 वर्ष, 5 वर्ष तो मुझे काम करना ही करना है, मुझे इस पद से कोई नहीं हटा सकता, तो जब ये सोच आपके मन में आती है तो आप अपने काम को स्वतंत्र रूप से करने के लिए प्रेरित हो जाते हैं। इसके बाद न्यायाधीशों के कामकाज पर चर्चा पर रोक। न्यायाधीश के कामकाज पर कभी केंद्र सरकार चर्चा नहीं कर सकती। आपने अक्सर सुना होगा न्यायालय से संबंधित कोई भी चर्चा संसद में अंदर नहीं होती है। सेवानिवृत्ति के बाद अदालत में कामकाज पर रोक। कोई भी न्यायाधीश जब सेवानिवृत्त हो जाता है तो कामकाज वहां पर नहीं कर सकता। अवमानना के लिए दंड, ये सबसे अच्छी चीज है। देखो, इस पावर के कारण आपको पता होगा, आपने अक्सर सुना होगा कि हमारे देश में नागरिक चौराहे पर खड़े होकर या कोई भी पार्टी का सदस्य या विपक्ष का नेता पीएम को तक बुरा भला बोल सकता है, बोल सकते हैं, प्रधानमंत्री पद का भी वो अपमान कर देते हैं। पर जब बात आती है देश के संविधान की, जब बात आती है सुप्रीम, माननीय सुप्रीम कोर्ट की या सुप्रीम कोर्ट में बैठे हुए माननीय उसके न्यायाधीशों की, तो क्या उसका अपमान किया जा सकता है? बिल्कुल नहीं किया जा सकता, क्योंकि हमारी न्यायपालिका को ये पावर प्राप्त है कि यदि उन्हें पता भी चल गया या न्यायाधीशों को पता चल गया ना कि उन्होंने ऊटपटांग बोला, यहाँ साइन करेंगे और वहां से तुरंत क्या हो जाएंगे, और एक कॉल करना पड़ेगा। आप, आप इस बारे में सोच भी नहीं सकते, हमारे यहाँ जुडिशरी को इतनी पावर प्राप्त है कि उन्हें कोई नहीं छेड़ सकता, है ना। उनके बारे में आपने कुछ गलत बोला, सुप्रीम कोर्ट के डिसीजन पे आपने किसी भी प्रकार की आपत्तिजनक टिप्पणी दी और अगले ही मिनट आप कहां पहुंच जाएंगे? सलाखों के पीछे। और तब सुप्रीम कोर्ट से आपको न्यायाधीश फोन करेंगे कि बेटा आ गया स्वाद, कैसा लगा, बहुत बड़ी-बड़ी बातें कर रहे थे, ठीक है। तो बस ये चीज, ये पावर सुप्रीम कोर्ट को कौन देता है? हमारा संविधान। हमारे संविधान ने लिखकर इतना पावरफुल बना दिया सुप्रीम कोर्ट को कि आप फ्यूचर में बहुत अच्छे से कार्य कीजिए, आप पर किसी भी प्रकार की रोक या आपके निर्णय पर किसी भी प्रकार की आपत्ति कोई नहीं उठा सकता। तो ये हमारे संविधान का एक गुण है, स्वतंत्र न्यायपालिका। मौलिक अधिकारों की व्यवस्था, कितने मौलिक अधिकार दिए गए हैं? छह मौलिक अधिकार दिए गए। ये भी हमारे एक संविधान को एक बेहतर संविधान बनाते हैं। शिक्षा का अधिकार, अभिव्यक्ति की आजादी, ये जो मैं आज आपको यहाँ खड़े होकर पढ़ा पा रहा हूँ, जो चीजें मैं आपको समझा पा रहा हूँ और जिस हक से या जिस स्वतंत्रता से आप यहाँ बैठकर पढ़ पा रहे हैं, इसकी स्वतंत्रता हमें किसने दी? हमारे संविधान ने दी है। तो ये एक बहुत बड़ी विशेषता है हमारे संविधान की कि आप कहीं भी जा सकते हैं, घूम सकते हैं, निवास कर सकते हैं, है ना। बस कुछ ना कुछ उस पर रोकें लगाई गई हैं ताकि आप मौलिक अधिकारों का दुरुपयोग ना कर सकें। तो ये क्या है आपकी मौलिक अधिकार की व्यवस्था। इसके बाद राज्य के नीति निदेशक सिद्धांत। अच्छा, सबसे पहले मैं आपको एक चीज बता देता हूं, ये बाध्यकारी नहीं है, बाध्यकारी नहीं है। अब क्या होता है, एक राज्य होता है स्टेट, उस स्टेट को किस प्रकार से चलाना है या उस स्टेट में ऐसे कौन-कौन से कार्य करने चाहिए जो उस स्टेट को बेहतर बनाने के काम कर सकते हैं, ये सारे गुण किसमें लिखे हुए हैं? राज्य के नीति निदेशक तत्वों में। परंतु राज्य के नीति निदेशक तत्वों को मानने के लिए वो राज्य बाध्यकारी नहीं है। राज्य के नीति निदेशक सिद्धांत भारतीय संविधान की अनूठी विशेषता है। इसका उल्लेख संविधान के चौथे भाग में किया गया है। नीति निदेशक तत्वों का कार्य सामाजिक आर्थिक लोकतंत्र को बढ़ावा देना है। इसका उद्देश्य भारत में एक कल्याणकारी राज्य, याद रखना, भारत में एक कल्याणकारी राज्य की स्थापना कौन करता है? नीति निदेशक तत्व। या भारत में एक कल्याणकारी राज्य की स्थापना करने का उल्लेख कहां मिलता है? तो किसमें?
नीति निदेशक तत्व में। संविधान में कहा गया है कि देश की शासन व्यवस्था में ये सिद्धांत मौलिक हैं और ये देश की ज़िम्मेदारी है कि वह कानून बनाते समय इन सिद्धांतों का ध्यान रखें। जब भी कोई राज्य कानून बनाता है, वो एक चीज जरूर देखता है कि नीति निदेशक तत्व में जो चीजें लिखी हैं कि एक राज्य में क्या-क्या होना चाहिए, क्या उनमें किसी भी बिंदु का उल्लंघन तो नहीं हो रहा है। हालांकि ये मौलिक अधिकारों की भांति बाध्यकारी नहीं है। अच्छा, मौलिक अधिकार बाध्यकारी है? बाध्यकारी मतलब मौलिक अधिकार मानने ही पड़ेंगे। किसको? केंद्र को भी और राज्य को भी। केंद्र ऐसा नहीं कह सकता कि हम मौलिक अधिकारों को नहीं मानते, हम इस व्यक्ति को या इस वर्ग को या इस राज्य को हम अभिव्यक्ति की आजादी नहीं देते। क्या केंद्र ऐसा बोल सकता है? नहीं बोल सकता, क्योंकि मौलिक अधिकार जनता के ऊपर भी, केंद्र के ऊपर भी, राज्य के ऊपर भी बाध्यकारी है। उन्हें वो मानना पड़ेगा क्योंकि वो उपहार स्वरूप उनको दिए गए हैं। इसके बाद मौलिक कर्तव्य। अच्छा, मौलिक कर्तव्य क्या मूल संविधान में थे? ये मूल संविधान का हिस्सा नहीं थे, क्योंकि इनको बयालीसवां संविधान संशोधन कब किया गया? उन्नीस सौ नाइनटीन सेवेंटी सिक्स में किया गया, इसके द्वारा इनको जोड़ा गया। याद है इसी को बोला था क्या लघु संविधान, मिनी कॉन्स्टिट्यूशन, यही है, इसके द्वारा जोड़ा गया। अच्छा, ये मूल कर्तव्य क्या है? मूल कर्तव्य किसके लिए? केंद्र के लिए, राज्य के लिए या जनता के लिए? कि जनता को किस प्रकार से अपने देश का संचालन, देश का संचालन नहीं, नागरिक के तौर पर, नागरिक के रूप में देश में किस प्रकार से रहना चाहिए और देश के प्रति उसकी आशाएं क्या होनी चाहिए और देश के प्रति उसकी दृष्टिकोण क्या होना चाहिए, किसमें लिखा है? मूल कर्तव्य। मौलिक कर्तव्य आपको बताते हैं कि एक नागरिक क्या होता है और उस नागरिक के कर्तव्य कौन-कौन से हैं। मौलिक कर्तव्य नागरिकों को यह याद दिलाते हैं कि अपने अधिकारों का इस्तेमाल करते समय उन्हें याद रखना चाहिए कि वह अपने समाज, देश व अन्य नागरिकों के प्रति कुछ जिम्मेदारियों का निर्वाह भी करना है। अब एक चीज बताइए, ये सार्वजनिक चीजों को तोड़ना, फोड़ना, आग लगाना, क्या ये मूल कर्तव्य के अंतर्गत अच्छी चीज है? क्योंकि हमारे मूल कर्तव्य उनकी सुरक्षा करने का हमको क्या देते हैं, संदेश देते हैं। नीति निर्देशक तत्वों की तरह मूल कर्तव्य भी बाध्यकारी रूप में लागू नहीं किया गया। देखो, यही सवाल आपसे पूछ लिया जाए, मूल कर्तव्य बाध्यकारी है, नीति निर्देशक तत्व बाध्यकारी है और मौलिक अधिकार बाध्यकारी है। क्लियर है? तो ये चीज हमें पता होनी चाहिए। चलो, मूल कर्तव्य हो गया। अब आपातकालीन प्रावधान, हमारे संविधान में आपातकालीन शक्तियां हैं, ये भी हमारे संविधान की एक विशेषता है। आपातकालीन शक्तियां तीन प्रकार की होती हैं, राष्ट्रीय आपातकाल, राज्य में आपातकाल और वित्तीय। राष्ट्रीय आपातकाल युद्ध की स्थिति में लगाया जाता है। राज्य में आपातकाल जब राष्ट्र में गृह युद्ध, रा, किसी राज्य में गृह युद्ध की स्थिति हो या जो सरकार राज्य में कार्य कर रही है, जो कार्यपालिका के रूप में कार्य कर रही है, वो उस राज्य को चलाने में सक्षम ना हो। और वित्तीय आपातकाल तब लगाया जाता है जब देश वित्तीय रूप से पूर्णतः क्या हो जाए, टूटने की कगार पे आ जाए। इन दोनों को छोड़कर ये आज तक नहीं लगाए गए, ये दो लगाए जा चुके हैं।
आपातकाल की स्थिति में प्रभावकारी ढंग से निपटने के लिए भारतीय संविधान में राष्ट्रपति के लिए वृहद आपातकालीन प्रावधानों की व्यवस्था है। आपातकालीन शक्तियां कौन लगाता है? राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री नहीं। इन प्रावधानों को संविधान में शामिल करने का उद्देश्य देश की संप्रभुता, एकता, अखंडता और सुरक्षा, संविधान एवं देश के लोकतांत्रिक ढांचे को सुरक्षा प्रदान करना। संविधान में तीन प्रकार की आपातकालीन शक्तियां हैं, पहला राष्ट्रीय, दूसरा राज्य और तीसरा, ये आर्टिकल्स भी लिखे हुए हैं, इस पर हम डिटेल में चर्चा करेंगे आगे चल के। आपातकाल के दौरान देश की पूरी सत्ता केंद्र सरकार के हाथों में आ जाती है और राज्य केंद्र के नियंत्रण में कार्य करते हैं, क्योंकि जब भी आपातकाल लगता है केंद्र अब पूर्ण तौर से एकात्मक हो जाता है, यानी केवल शक्तियां किसके पास चली जाती हैं केवल। तब भी मैंने आपसे अभी थोड़ी देर पहले एक बात बोली, स्वतंत्र न्यायपालिका, तब भी एक संस्था है जो अछूती रहती है, वो कौन है? न्यायपालिका। न्यायपालिका पर अभी भी किसी भी प्रकार का नियंत्रण कोई भी स्थापित नहीं कर सकता। ठीक है। कानून का शासन, ये तो हमारे भारत की बहुत अच्छी विशेषता है, और ये विशेषता हमें कौन प्रदान कर रहा है? हमारा संविधान, कि भारत में कभी भी किसी व्यक्ति विशेष का, किसी राज अध्यक्ष विशेष का अधिकार कानून या शासन नहीं चलेगा। किसका शासन चलेगा? कानून का शासन। और ये कानून किसके द्वारा बनाया जाता है? किसके द्वारा? विधायिका के द्वारा। विधायिका कौन होती है? विधायिका होती है जो कार्यपालिका संसद में कार्य करती है, और वो कार्यपालिका जो कार्य करती है उसे चुना किसके द्वारा जाता है? तो कानून किसके लिए बनाया जाएगा? तो शासन भी किसका होगा? कानून का शासन होगा ना, है ना। जनता का शासन तो वैसे ही है, लोकतंत्र मतलब क्या हुआ? जनता का शासन। भारत में लोग कानून द्वारा शासित होते हैं, किसी व्यक्ति द्वारा नहीं। कोई व्यक्ति बोल सकता है क्या कल से ये चीज फॉलो नहीं की जाएगी? प्रधानमंत्री बोल सकते हैं क्या? यानी बुनियादी सत्यवाद की कोई भी व्यक्ति कानून से ऊपर, बिल्कुल सही है, कोई भी व्यक्ति हमारे यहाँ पर कानून से ऊपर नहीं है। यदि किसी के ऊपर क्रिमिनल केस या सिविल केस चलाया जाएगा तो चाहे वो कोई भी व्यक्ति हो, ये नहीं देखा जाएगा कि वो किस पद पर बैठे हुए। हाँ, पर इस पर कुछ अपवाद हैं, जैसे भारत के राष्ट्रपति, कि राष्ट्रपति के ऊपर पद पर रहते हुए कोई भी क्रिमिनल केस नहीं चलाया जा सकता। क्यों? क्योंकि वो केवल राष्ट्रपति नहीं है, वो भारत के राष्ट्रपति हैं, तो उनकी जो इमेज है उसके साथ भारत की इमेज भी <clears throat> जुड़ी हुई है, तो हमें उसका भी ध्यान रखना पड़ता है। अच्छा, राष्ट्रपति के ऊपर सिविल केस चलाए जा सकते हैं? बिल्कुल चलाए जा सकते हैं, पर पूर्व सूचना देना पड़ता है। इसका अधिक स्पष्ट अर्थ यह है कि लोकतंत्र में कानून संप्रभु है। अंतिम विश्लेषण में कानून के शासन का अर्थ आम आदमी के सामूहिक ज्ञान की संप्रभुता से है।
इस महत्वपूर्ण अर्थ के अलावा कानून का शासन कुछ और चीजों का मतलब है, जैसे यहाँ मनमानी की कोई गुंजाइश नहीं है, प्रत्येक व्यक्ति को कुछ मौलिक अधिकार प्राप्त है, उच्चतम न्यायपालिका के पास कानून की पवित्रता को बनाए रखने का अधिकार है और हमारा उच्चतम न्यायालय इस पर बेहतर ढंग से कार्य भी करता है। आपने देखा होगा ना अक्सर कि कुछ भी हो जाए, कितने से बड़े से बड़ा मुद्दा हो जाए, एक आम आदमी भारत का जो है उसका आज भी एक विश्वास बना हुआ है किसके ऊपर? सुप्रीम कोर्ट, हमारे सेशन कोर्ट, हमारे हाई कोर्ट, इन पर विश्वास बना है कि ठीक है तुम कोई भी हो, एमपी एमएलए, तुम हमारे अधिकारों की रक्षा नहीं कर पाओगे, तुम हमको न्याय नहीं दिलवा पाओगे, पर एक संस्था है जो हमें न्याय दिलवा सकती है, वो संस्था कौन सी है? आपकी न्यायपालिका, जो स्वतंत्र है और वो बिल्कुल सुनेगी आपको, आपके सबूतों को देखेगी, हर चीजों को देखेगी, आपकी गवाही सुनेगी और आपको न्याय ही देगी। क्योंकि भारतीय न्यायपालिका एक चीज बोलती है कि 100 दोषी छूट जाने चाहिए पर एक निर्दोष को सजा कभी भी नहीं होनी चाहिए, वो इसी सिद्धांत पर काम करती है। इसके बाद भारतीय धर्मनिरपेक्षता, ये जो विशेषता है भारतीय संविधान की या भारत की, ये पूरे विश्व में भारत को बाकी देशों से क्या बनाती है? अलग बना दी। सारे देश बोलते हैं हम क्रिश्चियनिटी से संबंधित देश हैं, हम यहूदी देश हैं, हम इस्लामिक कंट्री हैं, है ना, हम बौद्धिस्ट हैं, हम तिब्बती हैं, पर को हम भारत के लोग बोलते हैं कि हम भारतीय हैं। बोलते हैं क्यों? क्योंकि ये हमारे भारत की खूबसूरती है कि हमारे, हमारे देश में जो सर्वश्रेष्ठ स्थान है, सर्वश्रेष्ठ उच्च स्थान है, वो किसे दिया गया है? धर्मनिरपेक्षता को। और ये धर्मनिरपेक्षता हमारे भारत के प्रत्येक धर्म को समान अधिकारों के साथ जीना और समान अधिकारों के साथ अपने धर्म को फॉलो करने का अधिकार देती है। और ये जो शक्ति है, ये जो पीछे से चली आ रही है, इस शक्ति का स्रोत कौन है? संविधान, हमारे भारत का संविधान। याद रखना, कोई भी व्यक्ति या कोई भी बिंदु या कोई भी ताकत जब बहुत मजबूत होती है तो उसके पीछे उस ताकत का क्या होता है? एक सोर्स होता है। कोई भी अपने आप पर मजबूत नहीं होता। तो वो सोर्स हमारा कौन है? संविधान। अब मैं आपसे पूछूं कि हमारा संविधान इतना मजबूत है, इतना ताकतवर है, जिसे आज तक कोई हिला नहीं पाया, उसकी ताकत का सोर्स क्या था? कौन था? भारतीय संविधान की ताकत कौन है? भारत की जनता। क्योंकि भारत की जनता के द्वारा चुने गए लोगों ने samvidhansabha का गठन किया और उन्हीं के द्वारा क्या बनाई गई भारत की जनता के लिए? संविधान। तभी तो आपकी prastavna शुरू होती है किससे? हम भारत के लोग। और हम भारत के लोग स्वयं को ही भारतीय prastavna संविधान की आत्मार्पित करते हैं। पढ़ा है? यानी वो samvidhansabha द्वारा नहीं दी गई है, वो किसके द्वारा दी गई है? भारत के लोगों के द्वारा, भारत के लोगों को ही दी गई है। तो संविधान की शक्ति का स्रोत कौन है? हम ही तो हैं, भारत के लोग ही तो हैं। तभी तो आज संविधान ने हमारे अधिकारों को बचाया हुआ है और हमने किसको बचाया हुआ है? संविधान। आज हम संविधान का अपमान नहीं करते, ना ही उसका अपमान हम होने देते हैं। राज्य स्वयं को किसी धर्म के साथ नहीं जोड़ेगा। क्या कोई राज्य बोलता है, Madhya Pradesh बोलता है हम हिंदू राज्य हैं या इस्लामिक राज्य हैं? नहीं कर सकता, क्योंकि इसकी शक्ति कौन नहीं देता आपको?
संविधान बोलता है बेटा बोल के देखो, फिर बताते हैं, बोल के देखो, एक बार बोल के दिखाओ, ठीक है। उसके द्वारा नियंत्रण नहीं होगा, जबकि राज्य हर किसी को किसी भी धर्म का पालन करने के अधिकार की गारंटी। देखो कितनी अच्छी बात है, आप बोल रहे हो कि आप अपने आप को किसी धर्म विशेष का राज्य नहीं बना सकते, पर हाँ आपके राज्य के अंदर आप जो भी धर्म है, जितने भी धर्म है, उनको फॉलो करवा सकते हो और मान भी सकते हो, हम उनको सुरक्षा भी प्रदान करेंगे। क्या बात है। राज्य द्वारा किसी भी व्यक्ति के खिलाफ उसके धर्म या आस्था के आधार पर कोई भी भेदभाव, कोई भी राज्य जब भी कोई नीति बनाता है, मान लो कि आपके Madhya Pradesh सरकार ने एक नया कानून बनाया कि हम हर मंदिर या ट्रस्ट को क्या देंगे, दस दस हजार रुपए देंगे। तो क्या ऐसा हो सकता है कि वो केवल हिंदू मंदिरों और धर्मों को दे या मुस्लिमों मदरसों को केवल दे? ऐसा नहीं है। वो जो, चलो कहाँ थे हम? राज्य द्वारा किसी भी व्यक्ति के खिलाफ उसके धर्म या आस्था के आधार पर कोई भी भेदभाव नहीं किया जाएगा। किसी भी सामान्य शर्त के अधीन राज्य के अधीन किसी भी कार्यालय में प्रवेश करने का प्रत्येक नागरिक का अधिकार है। अन्य नागरिक के समान होगा। राजनीतिक समानता किसी भी भारतीय नागरिक को सर्वोच्च पद पाने का अधिकार देती है। क्या किसी भी स्थान पर धर्म के आधार पर उसे आने से रोका जा सकता है? रोका जा सकता है? नहीं रोका जा सकता। आपने खुद कुछ डिसीजन देखे होंगे अभी सुप्रीम कोर्ट के, जैसे एक सबरीमाला वाद हुआ था, जहां पर आप देखेंगे कि स्त्रियों का क्या था, प्रवेश वर्जित था, पर बाद में सुप्रीम कोर्ट ने डिसीजन दिया कि नहीं, यहाँ पर भी सभी का प्रवेश अब दिया जाएगा। और सुप्रीम कोर्ट के डिसीजंस पर कभी भी एक चीज याद रखना कि आप सुप्रीम कोर्ट ने यदि कोई डिसीजन दिया है, है ना, तो उस पर बृहद चर्चा करके और बहुत चीजों को समझ कर उसको डिसीजन दिया होगा, तो अंतिम रूप से जो डिसीजन दिया जाता है वही सबसे सर्वश्रेष्ठ है और मानने योग्य है। तो उनके द्वारा दिए गए डिसीजन पर किसी भी प्रकार पे हमें क्या नहीं करना है, विरोध नहीं करना है। अपने अपने मत हम रख सकते हैं, पर उसका विरोध स्वरूप हमें स्वर अपने नहीं निकालने। सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार, मताधिकार, क्या आपको आपका संविधान वोट देने का अधिकार देता है? अच्छा, ये वयस्क मताधिकार मतलब क्या हो गया? आप वयस्क कब होते हैं? 18 वर्ष के बाद। अब याद करो, क्या आपको जब ब्रिटिश एक्ट थे तब आपको ये अधिकार दिए गए थे? नहीं दिए गए थे। हमें किसने दिया? हमारे संविधान ने दिया कि चिंता मत करो, अब तक जो आपको नहीं मिला है वो हम देंगे। अच्छा चलो, आपको जो वयस्क मताधिकार आपके संविधान ने दिया, क्या संविधान ने ये बोला कि आप एक संपन्न परिवार से होने चाहिए? क्या संविधान ने बोला आप एक कुलीन वर्ग से होने चाहिए? क्या संविधान ने बोला कि आप एक शिक्षित होने चाहिए? नहीं बोला ना। संविधान ने बोला कि आप भारत के नागरिक होने चाहिए और आप वयस्क होने चाहिए। केवल दो बिंदु अगर आप हमें दे सकते हैं तो हम आपको वो बटन दबाने का अधिकार दे सकते हैं। क्यों? क्योंकि एक जो पढ़ा लिखा कम व्यक्ति है, जो नहीं पढ़ा है या जो निर्धन है, क्या उसको अपनी सरकार चुनने का अधिकार नहीं है? बिल्कुल है ना। यही तो हमारा संविधान उस, ये पावर देता है। इसके बाद भारत का प्रत्येक नागरिक 18 वर्ष या उससे अधिक आयु का है, जाति, लिंग, नस्ल, धर्म, स्थिति के बावजूद चुनाव में वोट देने का। कोई बोलता है क्या कि तुम इस जाति को वोट नहीं दे सकते, तुम इस धर्म को मानते हो तुम वोट नहीं दे सकते, या तुम भगवान को ही नहीं मानते या तुम्हें वोट ही नहीं देना? ऐसा होता है? आप देखेंगे लोग नोटा दबाने भी जाते हैं और नोटा दबाने में कोई दो गलत बात नहीं है। यदि आपको आपकी तरफ से खड़े हुए प्रतिनिधि पसंद नहीं है किसी भी पार्टी के, तो आपका अधिकार है कि आप किसे दबाएं? नोटा। पर वोट देने जरूर जाएं। ये नहीं है कि यार ये जो कैंडिडेट खड़े हैं हमें पसंद नहीं है, हम इससे अच्छा वोट ही नहीं देते, ऐसा मत करो। ये शक्ति जब आपको संविधान ने दी है तो उसका बिल्कुल उपयोग करो, वोट देने जरूर जाओ। भारतीय संविधान सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार की पद्धति के माध्यम से भारत में राजनीतिक समानता की स्थापित करता है। अगली विशेषता क्या है? आपको पता है भारत में निवास करने के लिए केवल एक नागरिकता चाहिए, और नागरिकता कहाँ की होनी चाहिए? भारत की नागरिकता। क्या भारत में राज्य में निवास करने के लिए अलग से नागरिकता चाहिए? नहीं, केवल एकल नागरिकता। कहाँ से उठाया? ब्रिटेन से कॉपी किया है, ठीक है। इसके बाद त्रिस्तरीय सरकार, ठीक है। अच्छा, पहले तो दो ही स्तर थे, ठीक है, केंद्र सरकार और राज्य सरकार। फिर याद करो तिहत्तरवां संविधान संशोधन, चौहत्तरवां संविधान संशोधन, जिससे तीसरा स्तर स्थानीय सरकार और ग्रामीण सरकार आपका बनाया गया। तो ये तीन स्तर, और एक चीज बताऊं मैं आपको, ये तीन स्तर, तीन स्तर बनाने वाला विश्व का पहला देश कौन सा है? हमारा भारत, जिसने ग्राम सरकार, जिसने स्थानीय सरकार बनाई, कौन है ये? भारत है। तो त्रिस्तरीय वाली व्यवस्था देने वाला भी हमारा संविधान। फिर आती है आपकी सहकारी समितियां, कोऑपरेटिव सोसाइटीज या committees. क्या होता है कोऑपरेटिव? हाँ, इसमें गवर्नमेंट सेक्टर्स कुछ प्राइवेट लोगों के साथ या संगठनों के साथ मिलकर काम करते हैं, और आपको जानकर खुशी होगी कि इसको हमारे संविधान में संवैधानिक दर्जा दिया गया है। 2011 के 97th कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट के द्वारा सहकारी समितियों को संवैधानिक दर्जा दिया गया है। इस संदर्भ में इसने संविधान में निम्नलिखित तीन परिवर्तन किए। देखो, इसने सहकारी समितियों के गठन के अधिकार को मौलिक अधिकार बना दिया आर्टिकल 19 में। अब 19 में भी एक सब क्लॉज के अंदर है, मैं जब 19 पढ़ाऊंगा तब आपको पता चलेगा, जिसमें आपको एक संघ, एक संगठन और एक सहकारी समिति बनाने का अधिकार प्रदान किया गया है आर्टिकल 19 में। इसमें सहकारी समितियों के प्रचार पर राज्य नीति के एक निर्देशक सिद्धांत है थर्टी, फोर्टी थ्री बी। इसने संविधान में एक नया भाग नाइन बी जोड़ा जिसका शीर्षक है सहकारी समितियां, नाइन बी। अच्छा, आपका नाइन क्या है? यहां छूट गया नाइन आपका, ये दिख रहा है, ये रहा आपका नाइन, और एक और होगा आपका नाइन ए, ये रहा आपका नाइन ए। तो ये है आपका पंचायत और स्थानीय निकाय से संबंधित, ठीक है। ये सारी चीजें हमें डिटेल में पढ़नी है, एक एक आर्टिकल।
इसके बाद अनुसूचित जातियों तथा जनजातियों के लिए दिए गए हैं क्या? भारतीय संविधान में दिए गए हैं? अरे हमारी तो दो अनुसूची ही इनसे संबंधित है। कौन कौन सी अनुसूचियां? पांचवी और छठवीं। हमारे संविधान में अनुसूचित जातियां जनजातियों की सुरक्षा की विशेष व्यवस्था की गई है। संविधान के अनुच्छेद सत्रह, क्या है अनुच्छेद सत्रह? अनटचेबिलिटी, अस्पृश्यता का अंत। ये जो छुआछूत है ना कि आपको आने नहीं देना, छूने नहीं देना, इस चीज को पूर्णतः समाप्त कौन करता है? आप, मैं, आप में हिम्मत है तो करके दिखाइए, आप अस्पृश्यता करके दिखाइए, छुआछूत का बर्ताव करके दिखाइए। हमारा संविधान इतना पावरफुल बनाता है लोगों को कि आपको अगले ही पल आपको वो क्या करवा देंगे, कानूनी कार्रवाई के द्वारा दंड दिलवा सकते हैं। ठीक है, ये ताकत किसने दिया? अगर हमारे यहाँ पर भारतीय संविधान में ये आर्टिकल नहीं होता तो मैं आपको बता रहा हूँ, आप में ये चीज़ अपने आप आ जाती। आज कहीं ना कहीं इस संविधान की ही then है कि आज की पीढ़ी और हमारी आने वाली पीढ़ी ये छुआछूत शब्द को शायद भूल जाए कि ऐसा कुछ होता भी था। पर पुराने समय से चली आ रही है व्यवस्था को समाप्त करने का सबसे बड़ा काम हमारे संविधान ने किया है। अगर ये आर्टिकल नहीं होता तो कहीं ना कहीं आज भी आपको ये व्यवस्था एक बड़े वृहद रूप में देखने को मिलती। कुछ स्थानों पर आज भी है, पर तब भी कार्य किया जा रहा है अच्छे स्तर पर। धीरे धीरे आप जानते हो ना कि कोई वायरस यदि फैलता है तो वो एकदम से समाप्त नहीं होता। हमा हमारा धीरे धीरे शरीर कुछ दिनों में उसको क्या करता है, समाप्त करता है। धीरे धीरे वो क्षेत्र से ये जो वायरस है छुआछूत का, वो भी धीरे धीरे से अब क्या हो रहा है, और कुछ ही समय में जो आपकी शायद अगली पीढ़ी आएगी उसको पता भी नहीं होगा कि ये छुआछूत आखिर होता क्या है। अंतर्राष्ट्रीय सहयोग तथा विश्व, इसमें तो भारत से बेस्ट कोई है नहीं। भारत तो बोलते हैं ये वासुदेव कुटुंबकम की सारा विश्व हमारा मित्र है, परिवार है, हमें सबके साथ मिलकर आगे बढ़ना है। भारत ने कभी नहीं कहा कि हमें सबसे आगे बढ़ना है। भारत ने सदैव ही क्या कहा है, सबके साथ मिलकर, हम नहीं दौड़ेंगे अकेले, हमें हाथ पकड़ के दौड़ना है। ठीक है, हम साथ मिलकर चलेंगे ताकि एक गिरे तो दूसरा उसको, क्योंकि हमेशा सबसे तेज दौड़ने वाला जब गिरता है तो उसे उठाने के लिए साथ में फिर कोई नहीं होता है। शांति का समर्थक भारतीय संविधान में अंतर्राष्ट्रीय सहयोग तथा विश्व शांति के आदर्श को मान्यता दी गई है। संविधान में राज्य का यह कर्तव्य निश्चित किया गया है कि वह अंतर्राष्ट्रीय सहयोग, शांति और सुरक्षा के लिए प्रयत्न करे तथा वासुदेव कुटुंबकम के आदर्श को स्वीकार करे। कितनी अच्छी अच्छी चीजें हैं ना हमारे संविधान में, जो हमें अगर कोई हमसे पूछे कि हमारे संविधान में क्या खास है, चलो बताओ, कोई हमारे संविधान की बुराई करे या बोले कि ऐसा क्या लिख दिया जो अपने आप को बहुत बेहतर बताने की कोशिश करते हो, तो कितने सारे पॉइंट्स हैं, आप उन पे उस, उस बात पे चर्चा कर सकते हो, बहस कर सकते हो कि देखो ये है।
कि जिसकी वजह से हमारा भारतीय संविधान श्रेष्ठ ही नहीं सर्वश्रेष्ठ है। ठीक है, अब बात करते हैं कि हर कोई एक मत का तो हो नहीं सकता, है ना, क्योंकि कुछ लोग होते हैं जिसको केवल अच्छाइयां दिखती हैं और कुछ लोग होते हैं जिसमें अच्छाइयां में भी उनको क्या दिखता है, कुछ बुराइयां दिखती हैं। तो ऐसे ही भारतीय संविधान की विशेषताएं तो बहुत लोगों ने की, पर कुछ लोग थे जिन्होंने उसकी आलोचना भी जरूर की। तो वो आलोचना क्या की उन्होंने, वो आलोचना के बिंदु क्या थे या किस उद्देश्य से उन्होंने वो आलोचना की, तो वो देखते हैं। अच्छा, एक चीज है, भारतीय संविधान में आलोचना ज्यादा निकालना तो मुश्किल है, है ना, क्योंकि ज्यादातर आपको क्या देखने मिलेंगी, विशेषताएं ही देखने मिलेंगी। तो आलोचना में देखते हैं, सबसे पहले वही चीज आ गई। आप क्या बोलते हो हमारे संविधान को, उधार का संविधान या फिर उधार का थैला। उधार का थैला क्यों बोला? लगभग 60 देशों के संविधान का क्या किया, 60 देशों के संविधान का अध्ययन किया, तो आपने हमें क्या बोल दिया। इसके बाद दूसरे देशों के संविधान के कुछ बिंदुओं की झलक आपको कहाँ देखने मिलती है, भारतीय संविधान में। तो आपने हमारे संविधान को क्या बोल दिया। जब भारतीय संविधान को ये बोलकर क्रिटिसाइज किया गया कि ये तो उधार का थैला है, आपने मेहनत क्या किया इसमें, तब बी आर अंबेडकर ने samvidhansabha में इसका जवाब दिया। बी आर अंबेडकर साहब ने बोला कि संविधान की पुस्तक अपने आप तो प्रस्तुत हुई नहीं थी कि एकदम से प्रकट हो गई हो किसी भी देश की। हर देश ने अपने अपने संविधान को लिखा और साल दर साल उसको क्या बनाया, बेहतर बनाया। और हमने क्या किया, उन बेहतर संविधानों को उठाकर डायरेक्ट क्या बना दिया, अपना संविधान। तो इसमें गलत क्या है? यदि हमने मेहनत को बचाकर, कम मेहनत कर कर एक स्मार्ट वर्क किया तो उसमें गलत क्या है, पहली चीज। दूसरी चीज, आप हमें कहते हैं उधार का थैला, आप हमें एक ऐसा पॉइंट बता दीजिए जो एक्चुअल दूसरे देश से डिक्टो कॉपी किया गया है। तो आप ऐसा, हाँ एक दो पॉइंट्स हो सकते हैं, पर ज्यादातर ऐसे पॉइंट्स आपको देखने नहीं मिलेंगे। क्यों? क्योंकि भारत की जनता के अनुसार, भारत की प्रकृति के अनुसार, भारत के राज्य केंद्र की स्थिति के अनुसार हमने उसमें बहुत से परिवर्तन करके उन्हें अपने संविधान में जोड़ा है। तो इसलिए आप भारत को उधार का थैला, भारतीय संविधान को उधार का थैला नहीं कह सकते। ठीक है, अब बाकी कहते हो तो आपकी मर्जी, हम उसमें कुछ कर नहीं सकते। आलोचक कहते हैं कि भारतीय संविधान में नया और मूल कुछ भी नहीं है। वे इसे उधार का संविधान कहते हैं और उधारी की एक बोरी अथवा एक हौच पौच कॉन्स्टिट्यूशन, ये भी बोला जाता है हौच पौच कॉन्स्टिट्यूशन, दुनिया के संविधानों के लिए विभिन्न दस्तावेजों की पैबंदगिरी, लेकिन ऐसी आलोचना पक्षपातपूर्ण एवं अतार्किक है। ऐसा इसलिए कि संविधान बनाने वालों ने अन्य संविधान के आवश्यक संशोधन करके ही, संशोधन किया है हमने, संशोधन करके ही भारतीय परिस्थितियों में उनकी उपयुक्तता के आधार पर उसकी कमियों को दरकिनार करके उसको किसमें इंक्लूड किया, हमारे संविधान में। तो चलो इस आलोचना को तो हमने क्या कर दिया, खंडन कर दिया। आगे दूसरी आलोचना देखते हैं, 1935 के अधिनियम की कार्बन कॉपी।
ठीक है, क्योंकि अधिकतर एक्ट लगभग 250 कहां से लिए गए हैं? 1935। अब एक बात बताओ, लगभग 200 साल के आसपास शासन किया ब्रिटिशर्स ने। इतनी मेहनत करने के बाद बेचारों ने दो सत्रह सौ तिहत्तर से रेगुलेटिंग एक्ट, फिर एक्ट ऑफ सेटलमेंट, फिर चार्टर्ड एक्ट, फिर काउंसिल एक्ट, फिर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट, इतने सारे एक्ट लाने के बाद बेचारे पहुंचे 1935 तक। ठीक है, और भारतीय परिस्थितियों के अनुसार उन्होंने एक कानून बनाया 1935 का अधिनियम। तो जब भारतीय परिस्थिति के अनुसार वो ऑलरेडी चीज बनी बनाई रखी हुई है, है ना, जो हमें बेहतर पता है कि इस हमारी सरकार को चलाने के लिए एकदम सही रहेगी, तो हम क्यों ना उससे पॉइंट कैप उठाएं। गलत है क्या? बस किसी की मेहनत का उपयोग ही तो किया है हमने। आलोचकों ने कहा कि संविधान निर्माताओं ने बड़ी संख्या में भारत सरकार अधिनियम 1935 के प्रावधान भारत के संविधान में डाल दिए। पर एक चीज है, आगे आपको बताता हूं मैं, कहीं ना कहीं आलोचना आपको सही भी देखने मिलेगी। इससे संविधान 1935 के अधिनियम की कार्बन कॉपी बनकर रह गया या फिर उसका ही संशोधित रूप। उदाहरण के लिए एन श्रीनिवासन का कहना है कि भारतीय संविधान भाषा और वस्तु दोनों ही तरह से 1935 के अधिनियम की नकल है, जो कि एकदम सही बात है। ठीक है, क्यों ये भी आगे पता चलेगा। उसी प्रकार सर आइबर जेनिंग्स ब्रिटिश संविधान वेत्ता ने कहा है कि संविधान भारत सरकार अधिनियम 1935 से सीधे निकलता है, जहां से वास्तव में अधिकांश प्रावधानों के पाठ बिल्कुल उतार लिए गए हैं। ये बात भी एकदम सही है। ठीक है, अब देखो कहीं ना कहीं हम अपने आप को डिफेंड तो कर सकते हैं कि हमने चेंजेस किए हैं, बट एक बात ये सत्य है कि जब 250 आपने आर्टिकल उठाए हैं तो कॉपी तो थोड़ा बहुत किया है, थोड़ा बहुत। पी आर देशमुख samvidhansabha के एक सदस्य ने टिप्पणी की है कि संविधान अनिवार्यतः भारत सरकार अधिनियम 1935 ही है, बस वयस्क मताधिकार उसमें अलग से जोड़ दिया गया। वही बात है, 35 में दिया गया था, नहीं दिया गया, इसमें दिया गया है। अब देखो आधे से ज्यादा आर्टिकल आपने यहाँ से ले लिए और लगभग बचे हुए आर्टिकल आपने दूसरे देशों से कॉपी कर लिए, तो खुद का आपने क्या जोड़ा है, इस चीज को लेकर आलोचना होती है। ठीक है, तो 1935। अगला आलोचना का रीजन है अभारतीय तथा भारतीयता विरोधी। ये बात एकदम सही भी है और गलत भी है। अब क्यों है देख लेते हैं। फिर देखो सोच की वो आपकी सोच है, ठीक है, हमारा काम है उस पॉइंट पे चर्चा करना, पर आप इस बेहतर सोच को बना सकते हो कि ये पॉइंट वैलिड है या नहीं है, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। ठीक है, आलोचकों के अनुसार भारत का संविधान अभारतीय भारतीय विरोधी, क्योंकि इस भारत की राजनीतिक परंपराओं तथा भावनाओं का प्रतिनिधित्व नहीं करता, जो कि थोड़ा बहुत ठीक भी है, क्योंकि जो हमारा संविधान है ये पूर्णतः जो प्रेरित है वो कहाँ से है? वेस्ट से है, पश्चिमी देशों से है। उनका कहना है कि संविधान की प्रकृति विदेशी है, जिससे यह भारतीय परिस्थितियों के अनुपयुक्त एवं अकारण है।
हनुमंथिया samvidhansabha के एक सदस्य, बहुत महत्वपूर्ण नाम है, इन्होंने कहा है कि हम वीणा या सितार का संगीत चाहते थे, लेकिन यहाँ हम इंग्लिश बैंड का संगीत सुन रहे हैं। ऐसा इसलिए कि हमारे संविधान निर्माता उसी प्रकार से शिक्षित हुए। ठीक है, एक चीज है भारतीय संविधान में आपको देखने मिलेगा कि भारतीय संविधान की भाषा जितनी सरल होनी चाहिए थी ना, सरल मतलब कि एक अगर पांचवी कक्षा का बालक भी उसको पढ़ता तो वो उसको समझ जाता, तो वो भाषा हमें अपने संविधान में देखने को नहीं मिलती। लोकनाथ मिश्रा एक अन्य samvidhansabha सदस्य कहते हैं, पश्चिम का दासवत अनुकरण बल्कि पश्चिम को दासवत आत्मसमर्पण कहा है। इन्होंने क्या बोला है कि हमने दासवत पूर्णतः अनुकरण किसका कर लिया है? पश्चिम का कर लिया है। और उन्होंने एग्जाम्पल देके बोला है कि ये जो अनुकरण है ना, ये एक तरीके से पश्चिम को अपना आपका क्या है, आत्मसमर्पण करना है। लक्ष्मी नारायण साहू कहते हैं कि जिन आदर्शों पर यह प्रारूप संविधान गढ़ा गया है, भारत की मूलभूत उनमें प्रकट नहीं होती, यह संविधान उपयुक्त सिद्ध नहीं होगा और लागू होने के फौरन बाद ही टूट जाएगा, परंतु ऐसा नहीं है। क्या संविधान टूटा? क्या फेल हुआ? नहीं हुआ। आलोचना तो आप कर सकते हो, देखो आलोचना तो स्वयं ईश्वर की होती है, इसका मतलब ये नहीं हो जाता कि वो ईश्वर नहीं है, है ना। तो वैसे ही आलोचना आप कर सकते हो, पर इसमें भी कोई दो राय नहीं है कि जितना भी पश्चिम से प्रेरित हो, जितना भी पश्चिम से कॉपीड हो, सक्सेसफुल तो है और आज बेहतर ढंग से काम कर रहा है। गांधीवाद से दूर संविधान, जो पॉइंट काफी हद तक सही है, क्योंकि आप देखो संविधान में आपको गांधीवाद बहुत ही कम देखने मिलता है, बहुत ही कम, क्या ना के बराबर। जबकि जब देश एक गांधीवादी विचारधारा पर आगे बढ़ रहा था, जब एक गांधीवादी विचारधारा को लेकर उन्होंने आजादी की मांग उठाई, तो हमें हमारे संविधान में झलक किसकी होनी थी? गांधीवाद की होनी थी। अब आप बोलोगे कि ऐसी क्या जरूरत थी? गांधीवाद कोई आम चीज नहीं है, है ना। गांधीवाद पर जो वर्ल्ड रिसर्च सेंटर्स हैं वो खुद रिसर्च करते हैं, खुद गांधीवाद की चीजों को फॉलो करते हैं, और ऐसे बहुत से बिंदु हैं गांधीवाद के जो आज शायद भारत तो फॉलो नहीं कर पाया, पर दूसरे देश जरूर उसको फॉलो कर रहे हैं। तो गांधीवाद की कमी कहीं ना कहीं हमें देखने मिलती है। क्यों? क्योंकि हम भारत के संविधान को मजबूत बनाने में इतने लिप्त हो गए कि हम अपनी नींव जो थी, जो गांधीवाद था, जो हमारी संस्कृति थी, कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत हमने उसको मिस जरूर किया है। आलोचकों के अनुसार भारत का संविधान गांधीवादी दर्शन या मूल्यों को प्रतिबिंबित नहीं करता, जबकि गांधी जी हमारे राष्ट्रपिता। उनका कहना था कि संविधान ग्राम पंचायत तथा जिला पंचायत के आधार पर निर्मित होना चाहिए था, जो आपको देखने को संविधान में मूलभूत से देखो, जो आपकी पंचायत है और स्थानीय स्वशासन है, ये संविधान में नहीं था। कब मिला ये आपको देखने को? तिहत्तर और चौहत्तर, किस वर्ष?
मूल संविधान में तो ये हिस्सा उसका था ही नहीं। इस संदर्भ में वही सदस्य हनुमंतिया कहते हैं, यह वही संविधान है जिसे महात्मा गांधी कभी नहीं चाहते, ना ही संविधान को उन्होंने विचार किया होगा। यानी भारतीय संविधान जो बनकर तैयार हुआ, ये वही संविधान है जिसे गांधी जी कभी नहीं चाहते थे, फिर भी वो बनकर तैयार हुआ। ये स्टेटमेंट जो मैं आपको दे रहा हूँ ना, इनको एग्जैक्ट पढ़ना जो लिखे हुए हैं, ठीक है, डायरेक्ट सीधे तौर पर पूछे जाते हैं प्रीलिम्स में। ये महाकाय आकार हमने बोला ना, या तो हम उसको विशेषता के तौर पे ले सकते हैं या तो आलोचना के तौर पर कि हमने इतना कॉपी कर लिया इधर उधर के अच्छी चीजों को, इतना कि हम भूल गए कि हमारे जो पन्ने हैं वो बढ़ते जा रहे हैं, जिस वजह से विश्व का सबसे बड़ा संविधान बनकर तैयार हो गया। और इस विषय पर कहाँ गए आपके, हाँ ये एच वी कामत कहते हैं कि मुझे विश्वास है कि सदन इस पर सहमत नहीं होगा कि हमने एक हाथी नुमा संविधान बनाया है। ये याद रखना, हाथी नुमा किसने कहा है? कामत ने, ठीक है, जो कि वाकई में सत्य भी है। कहाँ 7 आर्टिकल किसके, यूएसए के, और कहाँ 395 आर्टिकल्स, है ना, तो बहुत बड़ा संविधान हमने बना दिया है। संविधान की भाषा इतनी सरल होनी थी कि उसको सिलेबस में ऐड हो जाना था, या उसमें आर्टिकल्स इतने कम होने थे कि वो सीधे तौर पर कहाँ ऐड हो जाता, सिलेबस में। आज होता क्या है कि हमारे यहाँ के स्टूडेंट्स कॉलेज पास हो जाते हैं, डिग्री ले लेते हैं, कुछ तो मास्टर्स भी ले लेते हैं, पर उनको अभी भी संविधान का आर्टिकल नंबर 1 क्या है ये नहीं पता होता, जो कि गलत है। कि भारत का जो नागरिक है या भारत का जो छात्र है उसको भारतीय संविधान का ज्ञान तो अवश्य होना चाहिए। आप बिल्कुल अभी सड़कों पर जाइए, आप पूछिए भारतीय संविधान में कितने आर्टिकल है पता है, तो कोई भी नहीं बता पाएगा। 100 में से अंठानवे लोग नहीं बता पाएंगे, 2 लोग जो बताएंगे वो भी आपको एस्पिरेंट ही मिलेंगे। तो ये तो गलत है, क्योंकि जब ये चीज़ आपके देश से संबंधित है या आपके अधिकारों से संबंधित है, तो क्या इसकी चर्चा की जानी चाहिए विद्यालयों में? अब वो चाहकर भी नहीं हो पाती, क्योंकि इसका जो विशालकाय आकार है या जो इसकी इतनी क्लिष्ट भाषा है, जो इतनी कठिन है समझने में। आप संविधान पुस्तक उठाइए तो आपको डिक्शनरी लेके बैठना पड़ेगा, आप समझ ही नहीं पाएंगे। उसके पीछे पता है सबसे बड़ा कारण क्या है? उसके पीछे सबसे बड़ा कारण है आपका वकीलों का स्वर्ग। क्यों? क्योंकि भारतीय संविधान में सर्वाधिक सदस्य कहाँ से आए थे? जो एडवोकेट थे। तो वकीलों ने क्या किया, वकील क्या लिखने में एक्सपर्ट होते हैं? कानून, कानून। अब उन्होंने संविधान को कानूनी भाषा में ही लिख डाला। जो सरल भाषा लिखनी थी वो सरल भाषा का उन्होंने उपयोग नहीं किया। उन्होंने टोटल वो कानूनी भाषा जो होती है ना, अब संविधान बन के तो तैयार हो गया, चलो वकीलों ने उनको samvidhansabha में समझा भी दिया, पर बाद के जो लोग आए उन्हें तो डिक्शनरी लेके बैठना पड़ा ना चीजों को समझने के लिए। तो संविधान की जो भाषा कठिन है उसमें कहीं ना कहीं एक बहुत बड़ा रोल किसका है? जो वकील इतने सदस्य थे। आलोचकों के अनुसार भारत का संविधान अत्यंत विधिवादितापूर्ण तथा बहुत जटिल है। उनके विचार में जिस कानूनी भाषा और मुहावरों को शामिल किया गया है उनके चलते संविधान एक जटिल संविधान दस्तावेज बन गया है। वहीं सर आइवर जेनिंग्स इसे वकीलों का स्वर्ग, मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट, वकीलों का स्वर्ग किसने कहा है?
आईवर जेनिंग्स। और वकीलों को स्वर्ग किसे कहा गया है? samvidhansabha को। इस संदर्भ में एच के माहेश्वरी कहते हैं कि यह वाद या मुकदमों की व्यापक संभावना खोलता है और हमारे योग्य और बुद्धिमान वकीलों के हाथ में बहुत सारा काम देने वाला है। ठीक है, samvidhansabha के अन्य सदस्य हैं पी आर देशमुख कहते हैं कि मैं यह कहना चाहूंगा कि सदन के समक्ष डॉक्टर अंबेडकर ने जो अनुच्छेदों का प्रारूप प्रस्तुत किया है, मेरी समझ से अत्यंत भारी भरकम है, जैसा कि एक भारी भरकम जिल्दवादा विधि ग्रंथ हो। ठीक है, कि जो आपका संविधान प्रस्तुत किया गया है डॉक्टर अंबेडकर साहब के द्वारा वो बहुत भारी भरकम हो, जैसे कि वो बहुत भारी भरकम विधि ग्रंथ हो। कोई ग्रंथ के समान ही तो दिखता है हमारा संविधान। कोई पुस्तक है क्या? आप हमारे संविधान का प्रारूप देखो तो ग्रंथ जैसा नहीं दिखता आपको, किसी पुराण जैसा जो एंशिएंट टाइम से सीधे चलकर आया हो, आज तक चल रहा हो। अब इसमें कमियां ये है, देखो कमियां तो कोई नहीं है, कुछ चीजें और ऐड हो सकती थी कि भारतीय जो पुरातन संस्कार संस्कृतियां चली आ रही हैं, हाँ हमें उसकी थोड़ी सी झलक इसमें कम देखने को मिलती है। भारतीय संविधान पता है आपको पूर्णतः प्रैक्टिकल है। भारतीय संविधान कोई पुरानी विचारधारा को फॉलो नहीं करता, वो एकदम प्रैक्टिकल है और उसका एकमात्र उद्देश्य है किसको मजबूत बनाना, भारत को मजबूत बनाना और किसके अधिकारों की रक्षा करना, मतलब किसके अधिकारों को देना, जनता के अधिकारों को देना। तो ये थी आपकी भारतीय संविधान की विशेषताएं और भारतीय संविधान की आलोचनाएं। विशेषताएं समझ में आई, आलोचनाएं समझ में आई। वो आलोचना को हम विशेषता के तौर पर भी ले सकते हैं और जैसी हमारी सोच है हम उसको आलोचना के तौर पर भी। एट द एंड कंक्लूजन यही निकलता है कि भारतीय संविधान भले ही विस्तृत है पर भारतीय संविधान विफल नहीं है। भारतीय संविधान एक सफल संविधान है और उसी संविधान की वजह से आज तक हमारे देश का जो संचालन है वो एक बेहतर ढंग से चला आ रहा है। और भारतीय संविधान ने आपको जो भी अधिकार दिए हैं वो सभी अधिकार आपको प्राप्त हैं और उनकी सुरक्षा कौन कर रहा है? हमारा माननीय उच्चतम न्यायालय। क्लियर है? कोई समस्या है? कोई डाउट है? हाँ, किया तो है 73, 74। अब आपको आखिर ग्राम पंचायत दी गई है, एक ग्राम का स्वशासन दिया गया है। ये जो ग्राम का स्वशासन है यही गांधी जी चाहते थे और गांधी ये हमारे मूल संविधान का ही हिस्सा होना था, पर इसे जोड़ा कब गया? हमारा संविधान बना 26 जनवरी 1950 में लागू हुआ और उसे जोड़ा कब गया? 1992। अब जोड़ तो दिया गया बट एक बहुत लंबा समय लिया गया उस चीज को। पहले पता आपको ये जो पंचायत था ये राज्य के नीति निर्देशक तत्वों में था जो कि बाध्यकारी नहीं है, तो जिसका मन था वो मानते थे और जिसका मन था वो नहीं मानते थे। और सबसे अच्छी बात यह है कि हमारा ही स्टेट है वो जिसने पंचायती rajvyavastha को सर्वप्रथम लागू किया। किसने? Madhya Pradesh ने। ठीक है, तो आज के लिए इतना काफी है। चलो जय हिंद।